आज दीस वीडियो देवेच आपा जड़े साइंस पेडागोजी और ईविस पेडागोजी है आपा उन्हां दोना देई जड़ा मिक्सप पे जड़ा है आपा उधे बारे जड़े आप गाल करांगे ठीक है जी तुकि ज्यादा तरहे वैसे ईविस देना रिगार्डिंग है इविस ना रिलेटेड है पर इदे विचो जड़े आए कि साइंस दे वेच भी जड़ा पेपर सेकेंड लाई है उधे वेच भी जड़े आए कई कोश्चन दे विचो बन जान दे ठीक है जिमें कि तुकि देको इन्वाइरमेंट भी एक साइंस दा हिस्सा है या ना सो उध आने टो लए दोना लए बेनिफिशल है ठीक है जी तो आप आप वीडियो दे शुरुआत कर दे हैं एक सो एदे विच देखो आप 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 इस तो पहला पर वीडियो शुरू करी शुरू आत करी जो इस चैनल ते नमें आए ने चैनल नो सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर करें हो इस चैनल वाल वीडियो से कही देख देने पर वी लाइक नकार दे हैं ईस तुरू देखो आप हूझ जरूर आत कर करें मेखो आफ टीचिंग केंदे कि to make learning effective and successful a teacher should follow maxims of teaching अगर असी learning जोड़ा है एक प्रभावशाली जड़ा बनाना है असी उन्हों एक कामिया बनाना है ता टीचर नों जड़ा है कोजे maxims of teaching हों देने ठीक है कोई journals rule हों देने टीचिंग दे उन्हों follow करने बेंदेने ठीक है जी besides मतलब principle of teaching दे नाल नाल ठीक होड़ो maxims of teaching की ने ओप इसी वीडियो दे वेच देखांगे जड़ा दे भी सब तो पहला है ओए जी from known to unknown देखो known के नोन मतलब के होंदा है कि कुछ चीज़ां दे बारे जड़ा सानू पहला ही पता होंदा है unknown मतलब है जेनू सानू हरे चीज़ां बारे नहीं पता देखो की कहनदा है कहनदा है a lesson should begin with the previous knowledge of the learner lesson शुरू करने तो पहला है जड़ा है ओप प्रीवियस नॉलेज बच्चें दे जड़ी देखी जान दिया कि बच्चें नो प्राना की पता है ठीक है प्रीवियस नॉलेज फॉर्म्स दा बेस ऑफ दा न्यू नॉलेज जड़ी प्रीवियस नॉलेज या ठीक है फॉर्म्स दा बेस ऑफ दा उही बेस होंदा या न्यू नॉलेज ता प्रीवियस नॉलेज दे मतलब कहलो कि उपर कदम रख के ही बच्चा जड़ा या अग्गे जड़ा new knowledgeable जानना है जि में कसी कही है कि कैसे बच्चे ने अगर पॉड़ी कोई चड़नी है ता हूँ दूसरी तीसरी पॉड़ी ते बच्चा ताद ही चड़ेगा गर वो first जड़ा है पॉड़ी दा पहला जड़ा है पॉड़ा है पॉड़ा है वो ते पहार रखे है ठीक है कि अगर सी बच्चे नो चिदा डेजचन बारे दास्त मांगे कि डेजचन की हुन कि एंदर जड़ाया इवा थे गाल लोड़ने थचि कर दा बच्चे Tan Ono G versesy सिद्धrete नागड जवांगे बच्छेन नों नहीं पता लगना बच्चा नों पहला शीं की दसनगी बच्छë नों फूड बारे दस शाँगे बच्छेन से कमय mieć फूरोर का जाना,nam known to unknown कि बच्चे नो जिना चीज़ा बारे पहला पता है पहला आप उत्ते फोकस करिए उत्तो बाद असे unknown वल जाए देखो जटा second है second है from concrete to abstract ठीक है concrete मतलब उमीदत सारे नो पता होगेगा concrete और abstract concrete मतलब की हुदा है आप उन्हों याद रखिए concrete मतलब cement concrete की कहदन है मतलब की जन्हों से चू सकते है मतलब सकत चीज़ा जन्हों आप देख सकते है जन्हों रियल अबजेक्ट से आप उन्हों concrete कहदन है कहनदा कि in the beginning learners should be taught about concrete real objects which can be touch or see मतलब जन्हों जन्हों से चू सकते है जिमें कि छोटे बच्चे ले अगे बच्चे नोसे teddy दे दिये जाब बच्चे नो toys दे दिये जड़ी toys हा toys कि हा concrete object सा बच्चे याद बच्चे उन्हों चू सकते है touch कर सकते है तो देखो एक्जाम्पल की कह रहा है कि यह जिदा अब्जेक्ट ओप्जेक्टों की हिंदे कि चीना नो आपने इमोशन से आपने देख सकते आप उन्हों आप्स्ट्रेक्ट कह सकते हैं ठीक है अगर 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 सी बच्चे नो कोई बच्चे नो कमा गे सिदा बच्चे नो कमा गे कि भी तुसी उड़दा कोडा देख्या अगर अगर सिद openness नो एई नहीं हमारा पता होना कि उड़दा की हंदा आई उस ले पहला सी बच्चे नो की सकते पहला सी बच्चे नो एद्धा दी चीज देखा दस आंगे जो उन्हें देखी ओगे असी पहले बच्चे नो पंची द खामाऑं गे उन पंची दखामांगे बच्चा जो अपनी अक्की पंची ने उड़दा देखेंगा ते वो देखेंगा कि हाँ भी एदा दा जड़ाया पंची होंदाया जेदे फैदर्स होंदे जेदे पार होंदे ते वो उड़दाया फिर असी बच्चे नों सी कह सकांगे कि बई कोई ज और से विज़ेड़े फैदर्स वहो सकते ताहीं हो उड़ेगा तो इनुग कहने दिया फ्रॉम कॉंक्रीट टू एबस्राइट विज़े एक से इंपॉर्टेंट वह एजी फ्रॉम सिंपल टू कंपलेक्स आप पर दू क्लास दे बेच भी बच्चे नू पढ़ाना है छोटे बच्चे नू पढ़ाना है तासी हमेशा सिंपल टू कंपलेक्स जाने हैं मतलब बहुत बेसिक चीज तो शुरू करके आपा मतलब ऑखाईवल जाने हैं जिवें फॉर एक्जामपल बिफोर टीचिंग शेल्टर लर्नर्स शुड बी आस्ट इन विच टाइप आफ शेल्टर दे लिव असी किसे बच्चे नू शेल्टर बारे दसना है कि शेल्टर की हो दाया उ तो पहला सानू बच्चे नू जड़ाया मतलब की सानू एक एना पेना बच शेल्टर दे विचे रह रहे हैं तो उसी कार दे विचे रहने हैं तो डेकर कितना दाया ठीक है फिर यह सी बच्चे नू बाच उदास सकांगे कि मतलब जेदे में अचे लिए कि दे शुड बी टूल अबाउट दा कॉजिस ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ शेल्टर ठीक है यह नो मतलब सी एद्दा सिंपल टू कॉंपलेक्स वल लेके जाना ठीक है अपा यहीं कि सिद्धा यह आपा बच्चे नो ऑक्खी जड़ी चीज है आप उपडा आनी शुरू करतानी जिमें मैं अध्स देगल लगार करी है ना यहीं कि जरूरी निकि आपा बच्चे नो ज लेशन इट्स समरी शुड बी प्रड्यूस्ट फर्स्ट अगर असी क्लास दे बेचे बच्चे न जो तो पढान जाना या एनी कि सिद्धा शुरू कर दना बच्चे नो पहला किसे चीज बारे समराइज करके दसना कि आप आप आजी की की पढांगे ठीक है ओ बच्चे नो थोड़ा थोड़ा इंट्रस्ट बनेगा कि हाँ अच्छे एसेज बारे गालाज होगेगी देन फिर अगे जड़ा या प्रॉपर जड़ा या लैसन जड़ा आप हाँ शुरू करांगे फ्रॉम होल टू पार्ट ठीक है फॉर एक्जांपल बिफोर गीविंग डिटेल्स समरी दासता वांगे ठीक है तो इस तो अगला जड़ा मोस्ट इंपोर्टेंट है यह था हर हर पेड़ागोजी देवेच पुछे जानता पामें इंगलिश मुझाबी इंदी मैट साइंस ठीक है इवी एस फ्रॉम पर्टिकुलर टू चर्नल जिन्हों अपा की कहा दा निया इंड़क्टिव मैठेड एदेता मतलब इस वार वीड़ा एग्जाम होया एदेवेच बहुत कोश्चन जड़ा है पुछे गए हर वरी मतलब हर वरी पुछे ही जान देया कि इंड़क्टिव मैठेड की दाया जी है न सुद्धे को इंड़क्टिव की हों दाया एग्जामपल्स मतलब कि असी बच्चे नों अगर किसे टॉपिक पारे समझाना आया ता असी जड़ा एग्जामपल्स तो शुरू कर देया जिमें कि आपा जड़ी में एक जिनी बार भी आप ग्रैमर्स इंग्लिश और पंजाबी दी ग्रैमर्स दी पैड़ा गौजी दे कर गाल किती है तो देबीच हमेशा आंदा कि बच्चे नों ग्रैमर्स जदो सखानी है तो हमेशा जड़े आप पहलना बच्चे नों एक्जामपल्स दसनी आने इक्जामपल्स तो अब पार रूल सबल जाना ठीक है एक एड़ा होंदा है यह मतलब पर्टिकुलर टू जर् देविंग अधर इग्जामपल ठीक है फिर ओ एक्जामपल्स दे बेस्ट उन्हों जर्नलाइज केता जानदा फॉर इग्जामपल्स शुडबी टोल्ड वाइफ फूड इस नसेसरी फॉर अस बच्चे नों जड़ा या उन्हों ए दसना पहला कि फूड साडले क्यों जरू या फिर अगला कोशन साड़ा बच्चे नहीं होंगा कि वाई डू अधर एनिमल्स नीड फूड बाकी जानवरा नो फूड क्यों चाहिदा है बतलब एक पर्टिकुलर तोसी हो एक उस एक्जामपल लो जर्नलाइज कर देना है बाकी सारे ले जिमें कि आपा कहिए कि साल एंदा या ठीक है जड़ा लिविंग भीगा ओ जड़ा या उन्हें एक नेक दिन मरना जरूर होदी डैथ जरूर होनी है ठीक होने खतम जरूर होना है फिर आपा यह सी कंसेप्ट हो जर्नलाइज करता कि जड़ी लिविंग थिंग कौन कौन होंदेने इंसान होंदेने जानवर हुंदेने ठीक है तो एक चीज तो मतलब उसी जड़ो उन्हें जर्नलाइज करता रहता है ठीक है तो वह ही हुद अधाया पर्टिकुलर टू जर्नल इस तो अगे आज़ान दया आ फ्राम अनलाईस तू सिंथसीज तेक अनलाईस मतलब ही हुदा है कि ब्रेक टाउ ब्रेकडाउन मतलब की चीजानों तोड़ के जड़ा अनलाइज कर सिंथसीज मतलब हुंता है कि जोड़ना डिटेल डिस्कुपिशन ओफ सब्जेक्ट मैटर शुड़ बी गिवन एंड देन इट्स सिंथसेज शुड़ बी डन पहले जड़ा या अगर अनलाइज किता चाहिए नुभ ब्रेकडाउन किता चाहिए अगर आसी जोड़ों ब्रेकडाउन करके उन्हों समझ लहने तो फिर उन्हों कठा करके संथसे जेक्टा करना प्रॉसाय से सिंथसेज कहां Um फॉर इग्जांपल, इंपेक्ट ऑफ डी फोरेस्टेशन शुड़ बी डिस्कॉस्ट इन डिटेल ठीक है जड़ा जंगला जड़ा कटा जड़े जंगल जड़े कटे जान देया शुड़ बी डिस्कॉस्ट उन्हों डिस्कॉड करना चाहिए दाया इन डिटेल एंड दैन जड़े जड़े है अगे कोई सुझा आदमांगे कि उन्हों कि में रोक सकते हैं ठीक है तो फेरी किता ही कह रहे है कि सिंसे शुड़ बी प्रडियूस्ट एट फॉरेस्ट आर नसेसरी फॉर्दा बैलेंस फेरी यसी जदो कठ्था चीज़ा करके दसनांगे कि जड़े आग सवेच देखो की कहनता किल बेट अब जर्ब देर इन्वाइरमेंट देर और शर्पी फ्र albums a लिंग्ध इर एक्सपीरिंस अथे जड़े लेंस ठीक है ब救़ेंस आ image이र experiences and their experiences are based on their logic वो बच्चे आदे जड़ा बच्चा आप experience कर दाया तो experience based on their own logic उन्हादी अपने logic ते जड़ा डिपेंट होंदा है ठीक है सो ताहिए ते लिखा है कि experience to logical पचा पहला experience कर दाया फिर उदे अंदर को logic डवेलप होंदा है पहला जड़ा logic होंदा है वो दे नाल जड़ा experience कर दाया फिर उस तो बाद होदा नमा भी जड़ा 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 ठीक होंदा है पर कई कहने है कि that claw helps her to get rid of tooth pain ठीक है सो मतलब कि बच्चा जड़ों आप experience करता है ठीक है उन्हें आप हल्दी लगाई थे ठीक हो गया ते यहादा मतलब उन्हें experience है उन्हें अपना logic लगाया ठीक है so logic of both is that they can get well without medicine उन्हों दोना दे जड़े logic तो उन्हें सिख्या कि असी medicine तो जड़ाया इलावा भी यसी ठीक हो सकते हैं they can be told उन्हें फिर से जान दाया कि some spices ठीक है मतलब कई जड़े मसाले एद्दा दे हुंदे ने जड़े as medicine यूश किते जान दे जड़े विचो हल्दी जड़ाया सब तो बदिया medicine है इसलिए कहन दे ना कि अगर साथे कोई लिंक कर देने जड़ा पूरे whole world ने नाम ठीक है सो इस तो गया आन्दा याजी फ्रॉम डिरेक्ट टू इंटरेक्ट ठीक है सो जड़ा एवी इंपॉर्टेंट है लेर्नर शुड भी प्रवाइड़ेड विद डिरेक्ट नॉलेज बच्चे नों जड़े डिरेक्ट नॉले अलगाएड लागार प्रिथवियां उनना बारे दसंट पहला ठीक है अलगाला डिडरेचिंग ग्रहार दसंट पहलाख उ उनने इस अलघ उदि डूस्ट मुन तो इस प argent 1 इंगा प्रोफ टूसे विद्दग्ट मतलए है कि जिड़नों वसी सिद्धा देख सकते हुन असी देखो प्लैनेट्स असी सारे नहीं देख सकते अपा हला कि अपने प्रित्वी नो भी आपा खुद अधनी बार मतलब देख दे जातकर असी स्पेस तो बाहर नहीं जाने वो कहना है कि सैटलाइट में जिमेसा नो दी दे उन्हों कह रहे हैं कहने कि प्लैनेट्स और सैटलाइट्स बारे बच्चे नो दसन तो पहला बच्चे नो एद्द यह दस्यां जान जीना नो देख सकते सुब असी देखो तार्या नो देख सकते हैं अपा सूरज देख सकते हैं अपा चंद्रमा देख सकते हैं सो बच्चे अन्हों सानिनाल देख सकते हैं विच लास्ट अन्दाया फ्रॉम इन डैफिनेट टो डैफिनेट अलर्णर लेंगवेच इज इन डैफिनेट एंड अनक्लियर देखुड़ी लर्नर्स उंदेने उन जड़ी लेंगवेच ओ इन डैफिनेट हुं दिया ठीक है ओ क्लीर नहीं ठीक है कंसेडरिंग हीज हर इन डैफिनेट नॉलेज एज बिगनिंग ही और शी शुड़ी टेकन टू डैफिनेट मतलव जड़ी बच्चयां दी जड़ी लेंगवेच या जड़ी पामें अनक्लियर आ उन्हों ही बेस बनाके उन्हों ही एज बिगनिंग समझ के जड़ा ट सब्सक्राइब करें अपनी नॉलेज नू तांको बच्चयां तक पहुंचा सकी आसी टीचिंग दे तुरू उके में करना है ठीक है जो एदे वेच आपाई देख्यां उमीद है तुसी वीड़ी दे खीर तक बने रहे होंगे तोड़े सारें दे तन्वाद सब्सक्राइब काद